हेलो एवरीवन, आज हम सीखेंगे इ की मात्रा को लगाकर शब्दों को पढ़ना। जब हमने आ की मात्रा सीखी थी तो हमें पता लग गया था कि मात्रा को जिस भी अक्षर के साथ लगाते हैं, उस अक्षर के साउंड के साथ मात्रा का साउंड जुड़ जाता है। अब अब हम सीखेंगे इ की मात्रा लगाकर शब्दों को पढ़ना। अब इ की मात्रा का साउंड क्या होता है? इ छोटा आवाज होता है और ये अक्षर से पहले लगती है। तो चलिए ध्यान से देखते हैं और अक्षर को पढ़ते हैं। द के साथ लगी छोटी ई की मात्रा बना दी और साथ में है ल, शब्द बना दिल। नेक्स्ट देखिए, मी ल मिल, नि ब निब, पि न पिन, लि ख लिख। जिसके साथ मात्रा है उस अक्षर के साउंड के साथ मात्रा का साउंड जुड़ जाएगा और दूसरा अक्षर हम एज इट इज पढ़ेंगे, ऐसे ही पढ़ेंगे जैसा वो है। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर हो गई दिक्कत, थोड़ी सी डिफिकल्टी, क्योंकि यहाँ दो मात्राएं लगी हुई हैं। देखते हैं कौन सी। एक तो है छोटी की मात्रा जो लाल रंग से बनी हुई है और एक है स्टैंडिंग लाइन, हम्म, आ की मात्रा। चलिए पढ़ते हैं। ये बना सी और ये बना ला, क्योंकि इसके साथ आ का साउंड जुड़ गया है। सी ला सिला, कि ला किला, मी ला मिला, ही ला हिला, दि शा दिशा। अब यहाँ देखिए, पहले अक्षर ऐसे ही लिखा हुआ है बिना मात्रा के और दूसरे अक्षर के साथ मात्रा लगी हुई है। तो शब्द पढ़िए, र वि रवि, श नि शनि, प ति पति, कवि कवि, ऋषि ऋषि, हरि हरि, छवि छवि, बनी बनी। अब यहाँ दोनों अक्षर के साथ मात्रा है तो दोनों के साथ इ का साउंड जुड़ जाएगा। मी ली मिली, अनी अनी। चलिए अब तीन अक्षर वाले शब्द पढ़ते हैं। मी न ट मिनट, नि क ट निकट, हि र न हिरन, नि ग ल निगल, विफल विफल। वि आ की मात्रा मा न विमान। वि लाप विलाप। थोड़ा सा ध्यान रखना है, जिस अक्षर के साथ जो मात्रा लगी हुई है उस अक्षर के साउंड के साथ उसी मात्रा का साउंड जुड़ जाएगा। ही साब हिसाब। मिठास मिठास। गिलास गिलास। किसान किसान। शिकार शिकार। देखिए, पा लि श पालिश। अब पहले आ की मात्रा है, बाद में इ की मात्रा। मा लि श मालिश। ब छी या बछिया। स रि ता सरिता। नदी या नदिया। ब गी या बगिया। खटी या खटिया। तकी या तकिया। काली ख कालिख। बारिश बारिश। बढ़िया बढ़िया। मिलाप मिलाप। चलिए चार अक्षर वाले शब्द देखते हैं। कि श मि श किशमिश। थोड़ा सा ध्यान रखना है, जिसके साथ मात्रा है उसके साथ मात्रा का साउंड जोड़ दो, जिसके साथ मात्रा नहीं है उस अक्षर को वैसे ही पढ़ लो। जैसे झ ल मि ल, झ और म दोनों में मात्रा लगी है और ल में मात्रा नहीं है। रवि वार परिवार साइकिल शनिवार। क्यों लगा ना मजेदार? बहुत आसान है। चलिए प्रैक्टिस करते हैं, किताब में से और भी शब्द पढ़ने की कोशिश करते हैं, पर हाँ, मात्राओं के साउंड का ज़रूर ध्यान रखना। और अगर अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दो। Bye bye, love you all, take care.